हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे एक नए वीडियो के साथ। तो ये देखिए, ये मेरे जो guldaudi ke paudhe हैं, ये वो पौधे हैं जो मैंने कुछ दिनों पहले नर्सरी से मैं लेके आई थी और इसमें उस समय भर भर के फूल आए हुए थे। दिसंबर या जनवरी में मैं इसे लेके आई थी और अभी देखिए इसमें दोबारा से फ्लावरिंग हो रही है और कितने अच्छे ढेर सारे फूल इसमें अभी भी खिले हुए हैं। तो इतने फूल मैंने कैसे लिया और अभी भी देखिए इसमें नई नई कलियाँ आ ही रही हैं, बन रही हैं और खिल भी रही हैं। तो मैंने क्या किया कि मुझे ऐसे कलियाँ मिली, फूल और मुझे मिले, तो वही मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। तो अभी भी आप अपने जो प्लांट है उससे अभी और फूल ले सकते हैं guldaudi के। तो एक बार फ्लावरिंग के बाद आप guldaudi पे दो काम कर सकते हैं, या तो आप सीधे उसे नेक्स्ट ईयर के लिए सेव कर सकते हैं या फिर आप उसे दोबारा से फ्लावरिंग ले सकते हैं। तो ये देखिए, ये भी जो मेरी guldaudi की वैरायटी है, इसमें जब मैं नर्सरी से लेके आई थी तो एक या दो ही फूल आए, लेकिन अभी देखिए कि इसमें कितने भर भर के फूल आए हुए हैं और और भी कलियां साथ में बन भी रही हैं और खिल भी रही हैं। बहुत ही खूबसूरत खिल रहे हैं ये फ्लावर्स। और इधर भी देखिए एक ये वाली वैरायटी है, इसे भी मैं अभी न्यू लेके आई थी और इसमें भी देखिए अभी भी फूल खिले हुए हैं और देखिए इसमें और बहुत सारी कलियां आई हुई हैं जो खिलने के लिए तैयार हैं। ऊपर से प्लांट भी देखिए कितने ग्रीन लग रहे हैं। तो बीस दिन पहले मैंने देखिए प्लांट पे क्या काम किया था। तो देखिए ये मेरे प्लांट का कंडीशन लगभग बीस से पच्चीस दिन पहले का है और मैंने आपको अपडेट अभी दिखा दिया है कि plants कैसे हैं। तो सबसे पहला काम जो हमें करना है, जब हमारे सारे flowers खिल जाते हैं तो हमें उन्हें ऊपर की जो सारे स्पेंट flowers हैं और कुछ दूर तक ब्रांचेस को काट देनी होती है। आप सिर्फ प्लांट में तीन से चार इंच ही छोड़ें और बाकी सारे प्ला ऊपर के ब्रांचेस को आप कट कर दें। और अगर आप इस प्लांट को नेक्स्ट ईयर के लिए सेव करना चाहते हैं तो आप इसे और थोड़ा नीचे तक काट दें, सिर्फ एक इंच तक ही छोड़ें और बाकी ऊपर से पूरा कट कर दें। तो देखिए प्लांट को कट करने के बाद मैंने इसको अच्छे से गुड़ाई कर दी है। तो कोई भी fertilizer देने के पहले सबसे ज़रूरी है कि प्लांट की गुड़ाई कर देना है। तो प्लांट की गुड़ाई मैंने पहले कर दी है और कट भी कर दिया है। तो अब हम इसमें देंगे fertilizer. तो देखिए मैं कौन सा fertilizer देने वाली हूँ। तो ये है मेरा कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट। तो इसकी जगह पे आप किचन वेस्ट कंपोस्ट या गोबर की खाद भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए ये है नीम खली और ये है आपका रॉक फॉस्फेट। रॉक फॉस्फेट की जगह पे आप बोन मील यूज़ कर सकते हैं। ये प्लांट की ग्रोथ को और तेज़ी से बढ़ाएगा। और इसके अलावा एप्सम सॉल्ट और फंगिसाइड लिया है मैंने। तो इसको हम अच्छे से मिक्स करके देंगे अपने प्लांट। आप अगर और फास्ट रिजल्ट चाहते हैं तो आप इसमें कुछ दाने डीएपी के भी डाल सकते हैं, पाँच से आठ दाने, तो उससे आपके का जो fertilizer है वो और भी स्ट्रॉन्ग हो जाता है। तो मैंने इसमें डीएपी यूज़ नहीं किया था। और अब चलिए हम इसको देंगे अपने प्लांट में। तो इस तरह से एक एक चम्मच चारों तरफ से हम देते जाएंगे प्लांट में और मिक्स कर देंगे। और ये डालने के बाद हम अभी इसमें नॉर्मल पानी दे देंगे। इसके एक वीक के बाद हम इसमें और एक fertilizer डालेंगे, वो भी मैं आपसे शेयर करूंगी। और रिजल्ट तो मैंने आपसे वीडियो में पहले ही शेयर कर दिया है। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नया आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।
तो ये देखिए, इसके बाद जो सात दिनों के बाद मैं इसमें डालने वाली हूँ ये मस्टर्ड केक fertilizer, सरसों के खली का जो fertilizer होता है। तो इस पर कैसे बनाते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, इसका वीडियो मैंने अलग से चैनल पे डाला हुआ है, तो आप इसे थोड़े डाइल्यूटेड फॉर्म में यूज़ कीजिए और फिर रिज़ल्ट तो आपने देख ही लिया। तो बस यही दो काम मैंने अपने सारे guldaudi के plants पे किए, जिसके मैंने अभी आपको flowers दिखाए, जिसके चलते मैं मुझे मार्च महीने में भी बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग guldaudi से मिल रही है। और हाँ, इसे आपको ऐसी जगह पे रखना है जहाँ पे इसे तीन से चार घंटे की धूप मिले और plants बहुत ही अच्छे flowers देंगे आपको। देखिए, साइज़ थोड़े छोटे हो सकते हैं, लेकिन फ्लावरिंग आपको अच्छी मिलेगी, ढेर सारे flowers आपको अभी भी मिल सकते हैं। तो I hope friends आपको वीडियो पसंद आया हो। Thank you for watching friends and happy gardening.